बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम class, hope you all are fine. बेटा लास्ट में लेक्चर नंबर टेन तक हमने अपने चैप्टर नंबर थर्टीन जो कि propagation and reflection of light है, इसकी थ्योरी कंप्लीट कर ली थी। अब आपके पास लेक्चर नंबर इलेवन है और ये है आपके न्यूमेरिकल्स। इस चैप्टर से रिगार्डिंग अब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। बेटा इस चैप्टर के न्यूमेरिकल काफ़ी ईजी हैं as compare to chapter number twelve, और यहाँ पर दो से तीन फार्मूलाज ही इन न्यूमेरिकल्स में यूज होंगे। सबसे पहले बेटा न्यूमेरिकल नंबर थर्टीन पॉइंट वन है, an object is placed at a distance of 30 centimeter from a concave mirror of focal length 5 centimeter. If the object is 5 centimeter high, find the position and size of the image. देखिए बेटा एक ऑब्जेक्ट है जो कि 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। अब अगर आपको पुरानी वाली डेरिवेशन याद हो जो कि मैंने लेक्चर नंबर 10 में करवाई थी मिरर फार्मूले के अंदर, उसमें आपको बताया था कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रिप्रेजेंट होता है P से, इमेज डिस्टेंस रिप्रेजेंट होता है Q से, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रिप्रेजेंट होता है P से। तो यहाँ पर आपको जो है वो इमेज, आपको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है आपका 30 सेंटीमीटर, तो P हो जाएगा आपके पास 30 सेंटीमीटर। फोकल लेंथ आपको दी हुई है 5 सेंटीमीटर, यहाँ पर आप फोकल लेंथ का सिंबल F होगा, F से आप लिख देंगे 5 सेंटीमीटर। साथ में आपको ऑब्जेक्ट की हाइट दी हुई है, if the object is 5 centimetre high, यानी कि ऑब्जेक्ट की जो हाइट है वो 5 सेंटीमीटर है। तो ऑब्जेक्ट हाइट भी हमने प्रीवियस डेरिवेशन के अंदर सॉल्व की थी, बता, बताया था ऑब्जेक्ट हाइट के बारे में, हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं एच ओ से। तो ये आपकी ऑब्जेक्ट हाइट हो गई एच ओ, और वो है आपके पास 5 सेंटीमीटर। आपको एक तो पोजीशन ऑफ इमेज पता पता करनी है, find the position and size of the image, यानी कि आपको इमेज की पोजीशन यानी कि image distance, position of image का मतलब है इमेज डिस्टेंस, यानी कि इमेज कहाँ पर रखी हुई है। अब कहाँ पर रखी हुई है का मतलब है कि उसका डिस्टेंस कहाँ कहाँ पर है। तो आपको इमेज डिस्टेंस पता करना है जो कि आपके पास क्यू है, और आपके पास साइज ऑफ इमेज आपको फाइंड करना है जो कि आपके पास एच आई है। यानी साइज ऑफ इमेज का मतलब है कि इमेज की हाइट कितनी है, इमेज हाइट बेसिकली। तो इमेज हाइट आपको फाइंड आउट करनी है। बेटा सिंपल न्यूमेरिकल है। सबसे पहले हम इसके ऊपर अपना मिरर फार्मूला यूज करेंगे। मिरर फार्मूला आपका होता है one upon F is equal to one upon P plus one over Q. तो यहाँ पर आप वन ओवर पी की जगह पर थर्टी रख देंगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया आपके पास थर्टी सेंटीमीटर, या आ गया आपका one over thirty plus one over Q. Q आपको फाइंड आउट फाइंड आउट करना है, is equal to focal length आपकी फाइव है, तो यह हो गया आपका वन ओवर फाइव।
अब बेटा यहाँ पर थर्टी प्लस हो रहा है, आपने इसको ऑपोजिट साइड पर शिफ्ट किया, ये आपका जाकर माइनस हो जाएगा। तो वन ओवर क्यू बराबर हो जाएगा one over five minus one over thirty. ये आपका थर्टी यहाँ पर प्लस था, वहां पर जाकर माइनस हुआ। अब आप इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे, जो सिंपल एलसीएम लेने का मेथड होता है। तो फाइव और थर्टी का एलसीएम लेंगे, आपके पास एलसीएम थर्टी आएगा। फाइव के टेबल में थर्टी सिक्स टाइम आता है, आप वन को सिक्स से मल्टीप्लाई करा देंगे। थर्टी के टेबल में थर्टी वन टाइम आता है, आपने वन को वन से मल्टीप्लाई कराया, ये हो गया आपके पास six minus one. Six minus one आपके पास आ गया फाइव। अब इन्होंने बेटा क्या किया है, वन ओवर क्यू जो है वो आपके पास बन रहा था फाइव अपॉन थर्टी। आपने क्या किया, इसका रेसिप्रोकल ले लिया, यानी कि न्यूमिनेटर को ऊपर भेज दिया, न्यूमिनेटर को आपने नीचे भेज दिया और डिनोमिनेटर को आपने ऊपर शिफ्ट कर दिया, यानी वन ओवर क्यू को आपने क्यू ओवर वन लिख दिया। तो सिंपल इससे क्या हुआ कि यहाँ की चीज भी रेसिप्रोकल हो गई बैलेंस करने के लिए, जो डिनोमिनेटर था वो न्यूमिनेटर में शिफ्ट हो गया, जो न्यूमिनेटर था वो डिनोमिनेटर में शिफ्ट हो गया। तो थर्टी यहाँ पर डिवाइड हो रहा था, आपने ऊपर भेज दिया उसको और फाइव को यहाँ पर नीचे भेज दिया। अब आपके पास थर्टी और फाइव को आपने डिवाइड करवाया, आपके पास आ गया सिक्स सेंटीमीटर। तो सिंपली आपका क्यू बराबर हो गया सिक्स सेंटीमीटर के। तो यहाँ पर आ गई आपकी इमेज डिस्टेंस आ गया आपका। अब उसके बाद आपको जो दूसरी चीज फाइंड करनी है वो करनी है इमेज हाइट, एच आई। तो बेटा इमेज हाइट के लिए भी हमने ये फॉर्मूला यूज किया था प्रीवियस डेरिवेशन के अंदर, H I upon H naught is equal to Q upon P, ये आपका फॉर्मूला होता है। इमेज हाइट से इमेज ऑब्जेक्ट हाइट का रेशो बराबर होता है इमेज डिस्टेंस से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के। तो एच आई आपको फाइंड करना है, आपने उसको एज इट इज रहने दिया, एच ओ की जगह पर आपने रख दिया फाइव जो कि आपको गिवन था यहाँ पर डेटा में, इज इक्वल टू क्यू की जगह आपने सिक्स रखा और पी की जगह आपने थर्टी पुट कर दिया। अब बेटा यहाँ पर फाइव डिवाइड हो रहा है, आपने इसको ऑपोजिट साइड पर शिफ्ट किया, ये वहां जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपके पास आ जाएगा six upon thirty multiply by five. अब बेटा आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स को आपने फाइव से मल्टीप्लाई करवाया, थर्टी आ गया, थर्टी अपॉन थर्टी आपका वन होगा, तो इमेज डिस्टेंस आपका आ जाएगा वन सेंटीमीटर।
तो ये आपका न्यूमेरिकल था। इस चैप्टर में बेटा जितने भी न्यूमेरिकल हैं वो उन सब के फार्मूलाज हमने जो है वो लेक्चर नंबर टेन के अंदर जो डेरिवेशन सॉल्व की थी उसमें यूज किए हैं। यही वजह है कि अगर आप उस डेरिवेशन को ठीक तरीके से कर, ठीक तरीके से कर लेंगे तो आपको इसके न्यूमेरिकल सॉल्व करना कोई मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि अब तक भी आपने जो दो फार्मूलाज यूज किए हैं वो प्रीवियस डेरिवेशन से ही उसका रेफरेंस दिया है। अब है आपके पास 13.2, if an object is placed at a distance of 10 centimeter from a spherical mirror and its virtual image is formed at a distance of 5 centimeter from the mirror, find the focal length, find the focal length and nature of the mirror. देखिए बेटा, आपको एक तो नेचर पता करनी है और जो है आपको फोकल लेंथ पता करनी है, जबकि आपके पास मिरर कौन सा है, कॉन्वेक्स मिरर। क्योंकि देखें यहाँ पे लिखा हुआ है object is placed at a distance of 10 centimetre. सबसे पहले तो आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आ गया जो कि पी होता है, तो आपने ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की जगह पर रख दिया 10 centimetre from a spherical mirror, ठीक है, and its virtual image is form. अब देखिए मिरर की इमेज जो फॉर्म हो रही है वो आपकी वर्चुअल इमेज फॉर्म हो रही है। तो बेटा वर्चुअल इमेज जो है, जब भी वर्चुअल इमेज का वर्ड यूज में आए, जहां पर भी वर्चुअल इमेज लिखा हो तो आपको इमेज डिस्टेंस को माइनस में रखना है। ये पॉइंट जहन में रखिएगा। बेशक उन्होंने इमेज डिस्टेंस आपको माइनस में नहीं दिया हो, लेकिन तब भी आप उसको माइनस ही पुट करेंगे क्योंकि इमेज जो है वो आपकी वर्चुअल है, रियल नहीं है। तो आपने क्यू की जगह रख दिया Q is equal to minus five centimetre, क्योंकि नेचर उसका वर्चुअल था। एफ आपको फाइंड आउट करना है, फोकल लेंथ आपको फाइंड आउट करना है। अब आपने अपना सिंपल फार्मूला यूज किया, मिरर फार्मूला जो होता है one upon F is equal to one upon P plus one over Q. One over F is equal to one over P, यानी कि पी की जगह आपने वैल्यू रख दी वन ओवर टेन, और यहाँ पर प्लस आ रहा था लेकिन क्यू के साथ माइनस था क्योंकि क्यू माइनस फाइव था, इस वजह से माइनस प्लस मल्टीप्लाई होकर माइनस हो गए, वन अपॉन फाइव आ गया। फाइव और टेन का आपने एलसीएम लिया, जो एलसीएम का रूल होता है उसके हिसाब से टेन डिवाइडेड बाय टेन वन हो गया, फाइव डिवाइडेड बाय टेन आपका टू आ, आ गया, फाइव के टेबल में टेन आपका टू टाइम आता है, आपके पास ये सिंपल आ गया one minus two. One minus two आपका माइनस वन होगा। अब आपने सिंपल क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करवा दी, एफ यहाँ डिवाइड हो रहा था, ऑपोजिट साइड शिफ्ट किया, मल्टीप्लाई हो गया, टेन यहाँ डिवाइड हो रहा था, ऑपोजिट साइड शिफ्ट किया, मल्टीप्लाई हो गया वन के साथ, तो सिंपल आपका एफ आ गया minus ten centimetre. Minus sign भी जो है वो टेन के साथ ही शिफ्ट हो जाएगा। तो बेटा क्योंकि इमेज वर्चुअल थी, रियल नहीं थी, इस वजह से वर्चुअल इमेज की फोकल लेंथ भी हमेशा वर्चुअल ही आती है।
तो आपका वर्चुअल इमेज जो है, क्योंकि आपका वर्चुअल इमेज आया माइनस टेन, क्योंकि आपकी ये वर्चुअल इमेज है तो इसकी फोकल लेंथ आपके पास आई है माइनस टेन सेंटीमीटर, और नेगेटिव साइन शो कर रही है कि मिरर जो है वो आपका कॉन्वेक्स है, क्योंकि बेटा कॉन्केव के अंदर रियल और वर्चुअल दोनों इमेजेस बन सकती हैं, बट कॉन्वेक्स में सिर्फ और सिर्फ वर्चुअल इमेज ही फॉर्म होती है। अब क्योंकि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी आपका माइनस में था, फोकल लेंथ भी आपकी माइनस में आई, तो मिरर जो है वो टोटली ही वर्चुअल इमेज फॉर्म कर रहा है, वो रियल इमेज फॉर्म ही नहीं कर रहा। और अगर वो रियल इमेज फॉर्म नहीं कर रहा तो इसका मतलब है कि वो मिरर जो है वो आपका कॉन्वेक्स मिरर है, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर जो है वो हमेशा वर्चुअल इमेज फॉर्म करता है, वो रियल इमेज फॉर्म नहीं करता। तो आप यहाँ पर लिख देंगे negative sign shows that the mirror is convex, क्योंकि उन्होंने नेचर ऑफ इमेज फाइंड करने के लिए भी बोला था, नेचर ऑफ मिरर को भी, तो आप यहाँ पर लिख देंगे कॉन्वेक्स मिरर है। अब इसके बाद है numerical number 13.13। An object is situated at a distance of 20 centimeter from a concave mirror. Find the nature and position of the image if the focal length of the mirror is 15 centimeter. देखें एक ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पर डिस्टेंस पर है 20 सेंटीमीटर, तो 20 सेंटीमीटर ऑब्वियसली उसका क्या होगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो P हो गया आपके पास 20 सेंटीमीटर। मिरर का जो नेचर उन्होंने पहले ही बता दिया है वो है कॉन्केव मिरर, ठीक है, फ्रॉम अ कॉन्केव मिरर, तो आपका नेचर ऑफ इमेज जो होगा, जो नेचर ऑफ मिरर होगा वो कॉन्केव होगा। Find the nature and position of the image if the focal length of the mirror is 15 centimeter. Focal length आपको दे दी है 15 सेंटीमीटर। अब आपको एक तो ये पता करना है कि इमेज की नेचर क्या है, क्योंकि कॉन्केव मिरर के अंदर रियल और वर्चुअल दोनों किस्म की इमेजेस बनती हैं। तो आपको ये देखना है कि इस वक्त जो इमेज बन रही है वो रियल बन रही है क्या वर्चुअल बन रही है। और दूसरा आपको इमेज डिस्टेंस पता करना है जो कि आपका क्यू है। तो आप सिंपल अपना फॉर्मूला यूज करेंगे, 1 over P plus 1 over Q is equal to 1 over F, जो मिरर फॉर्मूला होता है, सारे ही न्यूमेरिकल्स में ये फॉर्मूला यूज होगा। अब आपने 1 ओवर पी की जगह पर 1 ओवर क्यू पुट किया, plus 1 over Q is equal to 1 over F की जगह पर आपने 1 ओवर 15 पुट कर दिया, क्योंकि फोकल लेंथ आपकी 15 है।
अब यहाँ पर बेटा 15, 1 ओवर 15 यहाँ प्लस हो रहा है, आपने इसको ऑपोजिट साइड शिफ्ट करवाया, ये वहां जाकर माइनस हो गया। 1 ओवर 15 माइनस 1 ओवर 20 हो गया। 15 और 20 का आप एलसीएम लेंगे एलसीएम मेथड से, तो उसके पास आपका एलसीएम आएगा 60। 15 और 20 का एलसीएम आया 60। 15 को आपने 60 से डिवाइड करवाया, 15 के टेबल में 60 किस टाइम आता है आपने चेक किया, 4 टाइम आता है, आपने 1 को 4 से मल्टीप्लाई करवा दिया, तो 4 वन ज़ा 4 यहाँ पर आ गया। 20 के टेबल में 63 टाइम आता है, आपने उसके न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करा दिया, 3 वन ज़ा 3 हो गया यहाँ पर, 4 माइनस 3 आपके पास आया 1 ओवर 60। अब सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई करवाया आपने, क्यू न्यूमरेटर में शिफ्ट हो गया, वहां जाकर 60 डिनोमिनेटर में था, लेफ्ट हैंड साइड जाकर न्यूमरेटर में शिफ्ट हो गया, और Q is equal to 60 centimetre आया। ये आपकी इमेज डिस्टेंस हो गई। अब जहां तक बात है बेटा नेचर ऑफ द इमेज की, तो आप ये देखें कि आपका आंसर किस में आया है। अगर आपका आंसर जो है वो पॉजिटिव में आ रहा है तो इसका मतलब है कि इमेज रियल है, तो आप नेचर में लिख देंगे रियल इमेज। और अगर आपका आंसर नेगेटिव में आता तो आप लिख देते वर्चुअल इमेज, क्योंकि कॉन्केव में रियल और वर्चुअल दोनों बन सकती हैं। बट अगर यहाँ पर कॉन्वेक्स मिरर लिखा हुआ होता तो आपका आंसर नेगेटिव में ही आना था। अगर वो पॉजिटिव में आता तो इसका मतलब है कि आपने कोई मिस्टेक की है, क्योंकि कॉन्वेक्स के अंदर सिर्फ वर्चुअल इमेज बनती है, कॉन्वेक्स में रियल इमेज नहीं बनती। तो ये आपका 13.3 हो गया। अब है आपके पास numerical number 13.4। An object is situated at a distance of 224.0 centimeter from a concave mirror. The focal length of the concave mirror is 6 centimeter. Determine the size of the image and its distance from the mirror if the object is 12 centimeter high. देखिए बिल्कुल बेटा वैसा ही न्यूमेरिकल है तकरीबन। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपको दिया हुआ है 24 सेंटीमीटर जो कि P है। फोकल लेंथ आपको कॉन्केव मिरर की दी हुई है 6 सेंटीमीटर। आपको जो फाइंड करना है वो है determine the size of the image. एक तो इमेज का साइज पता करना है यानी कि height of the image and its distance from the mirror. Distance from the mirror का मतलब क्या है? इमेज डिस्टेंस। तो इमेज डिस्टेंस आपका किससे रिप्रेजेंट होता है? क्यू से। तो आपने क्यू फाइंड करना है, एच आई फाइंड करना है।
If the object is 12 centimetre high, और आपको ऑब्जेक्ट हाइट गिवन है इस वक्त, और ऑब्जेक्ट हाइट उन्होंने बता दी है 12 सेंटीमीटर है, तो उसकी इमेज कितनी बनेगी, साथ में नेचर भी पता करनी है। तो सिंपल आपने जो है वो अपना फॉर्मूला यूज किया, 1 over P plus 1 over Q is equal to 1 over F, जो आपके पास मिरर फार्मूला है। 1 ओवर पी की जगह आपने रखा 1 over 24 plus 1 over Q is equal to F की जगह आपने रखा 1 ओवर 6। अब यहाँ पर बेटा 1 ओवर 24 प्लस हो रहा था, आपने इसको अपोजिट साइड पर शिफ्ट किया, ये यहाँ जाकर माइनस हो गया, 1 ओवर 6 माइनस 1 ओवर 24 हो गया। 6 और 24 का आप एलसीएम लेंगे, 6 और 24 का एलसीएम आपका 24 आएगा। अब देखें बेटा 6 के टेबल में 24 किस टाइम आता है, 4 टाइम। 24 के टेबल में 24 1 टाइम आएगा। आपने 6 के न्यूमरेटर को 4 से मल्टीप्लाई करा दिया, 24 के न्यूमरेटर को 1 से मल्टीप्लाई करा दिया, 4 माइनस 1 ये आपका हो गया 3 अपॉन 24। अब उसमें बिल्कुल वैसे ही काम किया जो हमने न्यूमेरिकल नंबर 13.1 में किया था, इसका रेसिप्रोकल कर दिया, क्यू को ऊपर की तरफ ले गए तो ये वाली वैल्यू भी रिवर्स हो जाएगी, 24 डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर और 3 न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में चला जाएगा। अगर आपको ये मुश्किल भी लग रहा था आप सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई करवा दें, क्यू को जो है डिवाइड है वहां भेजकर मल्टीप्लाई करा दें, 24 को यहाँ भेजकर मल्टीप्लाई करा दें और 3 को डिवाइड करवा दें, सेम चीज फॉर्म होगी। तो ये आपके पास आ गया 24 डिवाइडेड बाय 3, 24 डिवाइडेड बाय 3 करेंगे आपके पास आएगा 8 सेंटीमीटर। अब देखें यहाँ पर क्योंकि इमेज जो थी आपकी, इमेज डिस्टेंस आपका पॉजिटिव में आया है, तो इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव में आने की वजह से आपकी इमेज जो होगी वो रियल इमेज होगी। तो यहाँ पर आपने लिख दिया रियल इमेज। अब इसके बाद बेटा आपको ऑब्जेक्ट हाइट पता करनी है, वो सॉरी इमेज हाइट पता करनी है। तो आपने अपना फॉर्मूला यूज किया, image height upon object height is equal to Q upon P, जो आपने न्यूमेरिकल नंबर 13.1 में यूज किया था, सेम वही फॉर्मूला है। तो H I upon H naught is equal to Q upon P. H naught यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, आपने इसको अपोजिट साइड पर शिफ्ट करवाया, मल्टीप्लाई हो गया, Q upon P multiply by H naught. Q की जगह आपने उसकी वैल्यू रखी 8, पी की जगह आपने रखा 24 मल्टीप्लाई बाय 12। अब बेटा यहाँ पर इन दोनों को आपस में आपने मल्टीप्लाई करवाया, जो डिवाइड हो रहा है उनको डिवाइड करवा दें, टू ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर हो गया, एट अपॉन टू आया और 8 को 2 से डिवाइड किया, आपके पास इमेज हाइट आ गई 4 सेंटीमीटर।
तो बेटा यहाँ तक आपके ये न्यूमेरिकल थे 13.4 तक। इसके बाद के रिमेनिंग न्यूमेरिकल हम लेक्चर नंबर 12 में करेंगे। अपना काम जो है वो टाइमली कंप्लीट रखें और अगर कोई इशू हो रिगार्डिंग न्यूमेरिकल या लेक्चर तो आप जो है वो डिस्कस कर लीजिएगा। टेक केयर योरसेल्फ, अल्लाह हाफिज़।